गुद मॉरिंग बच्चो आज हम पार्टनों एक मा की बेवसी पार्ट पढ़ेंगे बेवसी माने होता है बटा लाचारी मतलग कुछ ना कर सकने की जो प्रस्थिती होती है इसको कहते हैं बेवसी बतला करना तो बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन कर कुछ भी नहीं पाते हैं तो यह जो हमारी कवीता है इसमें एक मा की बेवसी के बारे में बाती गई है लेकि एक मा मजबूर मा बहुत कुछ करना चाहती है लेकि कुछ कर नहीं पा रही है यह कविता कैसी है क्या है पढ़ते हैं और समझते हैं इस कविता को पढ़ते समय आखों के सामने कई चित्र बनते हैं बच्पन का चित्र बच्पन के खास समय खेल और साथियों का चित्र उन साथियों में एक खास साथी रतन का और एक मा का चित्र इसे पढ़ो और महसूस करो जब हम यह कवीता पढ़ते हैं जो लेखा के इसके वो उसकी बारे बात करें कि जब यह कवीता पढ़ते हैं तो उस समय मेरे आखों के सामने बहुत सारे बच्छपन के चित्र दिखाई देते हैं जो मेरे साथ के अपने साथियों पने दोस्तों के जो याद आते हैं मुझे औ बरसो बाद हम बच्छपन की कही की पढ़ी कभीता पढ़ते हैं तो लगता है पहली बार पढ़ा है इसे कभीता पढ़ने के बाद मन के किसी कौने में घर बना लेती है और किसी मौके पर वह उभर आती है कभीता जो है दीरे दीरे आराम से पढ़ने की चीज़ होती है और उस व्हें चुछ समय होता है कभीता कहानी सब के साथ यह होता है इसलिए हमें इससे चिंतिद होने की जरुबत नहीं है कि कभीता एक बार में पुरी तरह समझ में आज रही है यह नहीं अगर उससे सिर्फ एक चित्र ही उभरता है तो भी कभीता कामयाब है दूर्ब क chilly-tah कुई पिक्चर हमारे मैंड में बंती है मतलब उस पहानी को पढ़के कुछ हमारे चीज़ा में याद आती है उस से मिलती जूलती कोई चीज़ाद है तो इसका मतलक यह है कि कविता जो है पढ़ने में काम अगया कविता जो है जो बोल नहीं सकता था खेलता था हमारे साथ एक टोटे किलोने की तरह देखने में हम बच्चों के लिए अजूबा था क्योंकि हमसे भिन्ड था तो लिखा कह रहा है कि हमारे पड़ोस में अद्रिश हमाने जिए दिखाईना देता है अद्रिश हमारे पड़ोस नहीं आसपास था लेकि हमें उसके बारे में कोई ज्यादा पता नहीं था केवल वो आता था कहीं से हम लोगों के साथ खेलने के लिए जिसका नाम था रतन और पोल नहीं सकता था यानि कि गुंगा था हमारे साथ खेलता था एक टूटे खिलोने की तरह खेलता तो था लेकिन आदा अधा क्योंकि अपने जो हम लोगों हल्दा मचाते थे चिल्लाते थे या दूस्टे को वो चीज़ वो नहीं कर पाता था विरकल वो हमारे तरह ही एक बच्चा लेकि हम सब के बच्चों के लिए अजूबा था क्योंकि वो हमसे अलग था किस बात में अलग था वो उनसे क्योंकि वो बोल नहीं पाता था थोड़ा घबराते भी थे हम उससे क्योंकि समझ नहीं पाते थे उसकी घबराहटों को, ना इसारों में कही उसकी बातों को, ना उसकी भैभीत आखों में हर समय दिखती उसके अंदर की छटपटाहटों को, वो कह रहे हम थोड़ा उससे घबराते भी थे, क्योंकि हम उसको सम अरननर लोन उसके सामझाय दर उसके मत सकते हैं लगें पसका है जतनी देर वो रहता है पास बैठी उसकी मा निहारती रहती उसका खेलना अब जैजे से ऐसे कुछ बहतर समझने लगा हूँ उनकी भासा जो बोल नहीं पाते हैं याद आती है रतन से अधिक उसकी मा की आँखों में जलकती उसकी बेवसी तो लेका कहता है कि वो जिती देर वहाँ पर रहता था उसक उसकी मा उसके पाट बैठके उसको नहारती आने देखती रहती ञाहती तो हर जो कैसे खेल ल hard तो अब मैं जैसे बड़ा हो गयाँ ठोड़ा तो अब मैं यह समर्जने लगाँ कि जो बोल नहीं पाते हैं उनकी भासकु में थोड़ा समझने लगा था क्या-ख़ों कि वह किय आगो नहीं देखती थी तो कैसा महसूस कर झाथे थी चाहती थी कि मेरा बच्च्छ् kilow के संग खेले खूदे इसा नहीं कर सकता मां वह बेबस थी लाचाण थी क्योंकि उस में मुझे बच्चNews थी हाथ demand वच्छपन में एक दोस्त है रतन जिसके याल आती है तो यह पोयम है कहां कभीता है एक बच्चे की और उसकी मा की जो की बोल नहीं सकता था और लेखक उसके साथ अपने संदिताय उसके वच्छपन की घटना को याद करके आपको उसके बारे में बता रहा है धन्यवाद